आज हम बात करेंगे PAIC की transactions के उपर काफी लोगों के मुझे सवाल आए हैं कि सर इनके बारे में बताइए कि क्या ये transactions real हैं या फिर fake हैं दोस्तों आपने भी बहुत सारी transactions देखी होंगी PAIC की regarding काफी videos है या फिर social medias में आपने देखा होगा तो आपको मैं इसके बारे में पूरा सच बताऊंगा और दूसरी चीज़ कि अगर ये transactions real हैं तो वो हो कैसे रही हैं क्यूंकि अभी हम pie को transfer तो कर ही नहीं सकते और अगर ये transfer हो रही है तो किस price में क्यूंकि अभी pie का तो कोई price set हुआ ही नहीं है तो जो transactions हो रही है वो किस value के उपर हो रही है तो दोस्तों इस वीडियो में आपको इन तीनों सवालों के जवाब मिलेंगे वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल में नए आए हैं तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखना अगर आपको लगता है कि ये वीडियो अच्छी है आपको हaped ये बताया है कि जो यह बताया है कि जो यह territory हुई है यह चार फरवरी 2020 को हुई है और इसके इलावा भी बहुत सारी transit है जो हुई है पाई के साथ यह मैंने एक्जामपल इसलिए लिया है क्यों कि जो Pi Network का Official Facebook पेज है उसमें इस transaction का जिकर है और साथ में ये फोटो भी मैंने वहां से ही ली है अब दोस्तों इसके अलावा और भी काफी transactions हुई है जैसे की food items हो गई for example honey हो गया या फिर कोई electronics हो गई उसमें मैंने example दिया है जैसे camera हो गया और इसके regarding मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी और इसके अलावा भी और भी काफी transactions हुई है अब सवाल ये है कि जो ये जितनी भी transactions हो रही है जो भी unofficial marketplace है जहां पर ये transactions हो रही है क्या वो real है या फिर fake है तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दू जो नए जुड़े हैं कि December 2019 में मतलब की almost एक साल पहले जो PIE की team है उन्होंने एक in-app transfer pilot program launch किया था जिसमें उन्होंने 300 pioneers को select किया था transfer करने के लिए तो दोस्तों इससे आपको एक चीज तो clear हो गई कि जो transactions हो रही है या जो भी PIE transfer किये जा रहे है वो real है अब दोस्तों बात करेंगे कि जो ये in-app transfer pilot program हुआ था इसका क्या result रहा था तो दोस्तों basically इसकी दो conditions थी पहली ये कि जो भी लोग pilot program के लिए select होंगे जो PIE को transfer कर पाएंगे वो इसको सिर्फ goods and services के साथ ही exchange करेंगे और दूसरी condition ये कि इसको हमको किसी और currency के साथ exchange नहीं करना है सिर्फ goods and services के साथ ही करना है अब दोस्तों इसका result ये रहा कि पहले तो बहुत सारी healthy transactions हुई लोगों ने अपना समान बेचा खरीदा with the help of PIE लेकिन दोस्तों हर चीज़ का एक दूसरा पहलू भी होता है कुछ लोगों ने इसका misuse किया जो कुछ pioneers थे उन 300 लोगों में से उन्होंने इसका misuse किया और इसको बेचने की कोशिश की in the exchange of currency और जो भी मैं आपको ये बता रहा हूँ ये जो PIE network का official facebook page है उसमें इसके regarding video post की थी आप उसको भी देख सकते हैं अब दोस्तों एक और important सवाल जो आपके मन में होगा कि जो ये transactions हुई है ये किस value पर हुई है क्योंकि PIE की तो अभी कोई value नहीं है तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दू कि ये जितनी भी transactions हुई है ये सब voluntary transactions है voluntary का मतलब है कि खुद अपनी इच्छा से लोगों ने transactions की है अब जिन लोगों को लगता है कि PIE की value इतनी जा सकती है उन्होंने अपने हिसाब से transactions की है या कर रहे हैं जिसको लगता है कि PIE की value एक डॉलर से उपर जाएगी वो जो transactions कर रहे हैं वो एक डॉलर पर PIE के हिसाब से कर रहे हैं कुछ लोग ऐसे हैं जो 10 डॉलर तक भी PIE के साथ transactions कर रहे हैं और कुछ ऐसे लोग हैं जो 100 डॉलर पर PIE के हिसाब से भी transactions कर रहे हैं अब दोस्तों आप खुद देख लो कि जो भी ये transactions हो रही हैं ये core team नहीं कर रही बलकि जो हमारी तरह pioneers हैं जिनको इस project के उपर विश्वाश है जिनको लगता है कि पाई की एक अच्छी value बनेगी वो लोग transactions कर रहे हैं और अपना समान बेच भी रहे हैं up to hundred dollar per pie के हिसाब से pie का store खोड़ सकते हो अपने पास भी अगर आपके पास कोई goods हैं या services हैं जिसको आप बेच सकते हो pie के साथ फर्क इतना है कि जो हमारी mentality है वो है कि pie के साथ समान खरीदना है और जहां पर जो लोग इसको pie के stores बना रहे हैं उनकी mentality है कि हमको pie earn करना है अपना समान बेच कर औ उसके इलावा भी और कोई भी अपने pie को transfer नहीं कर सकता भी और जैसा कि मैंने कहा है कि बहुत सारे store खुल चुके हैं कोई online store ऐसे हैं जो खुल चुके हैं जहां पर हम pie के साथ बाद में चीजें खरीद पाएंगे बेच पाएंगे जब हमारे पास भी feature आएगा pie को transfer करने का और कुछ लोगों के मन में सवाल है कि जो वो marketplace है क्या वो real है या fake है दोस्तों वो marketplace unofficial है unofficial का मतलब यह होता है कि pie core team ने वो marketplace नहीं बनाये हैं हम जैसे pioneers नहीं वो जो marketplace है उनको बनाया है for example अगर आपके पास कोई product है जिसको आप बेचना चाहते हैं तो आप अपनी आपकी कोई shop है तो आप क्या कर सकते हैं आप बोल सकते हैं कि कोई चाहे तो मेरे products खरीज सकता है with the help of pie तो उसी तरह जो वो marketplace हैं वहां पर भी different sellers हैं जो इकठा हुए हैं और उन्होंने एक marketplace बनाया है जहां पर वो अपने जो products हैं उनको बेच पाएंगे और ऐसे ही कई marketplace के बारे में जो अभी pie convention हुआ था उसमें भी कई जो marketplace थे उन्होंने अपनी presentation पेश की थी convention के अंदर और बताया था कि उनका क्या goal है क्या उनका mission है क्या उनका vision है लेकिन दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना जरूरी नहीं कि जितने भी marketplace हैं वो सभी सही ह हो सकता है कुछ लोग इसका गलत फाइदा उठाएं और लोगों के pie कठा करने के लिए गलत सी website बना दे आपको बोले कि आप अपने pie भेजें और हम आपको products देंगे और बाद में products भी ना दें तो इस चीज़ का भी हमको ध्यान रखना है अपने हिसाब से पूरी study करके हमक इसे frauds हैं उनसे बच कर रहना है तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं कि आपको थोड़ा बहुत clear हो गया होगा कि जो ये pie transactions अभी तक हो रही है वो real है और वो कैसे हो रही है और किस price के उपर हो रही है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया आप सबकाट